पाकिस्तान के नए आर्मी चीफ असिम मुनीर के लिए मुश्किले बढ़ती जा रही हैं असिम मुनीर के कुरसी पर बैठते ही सबसे पहले तो सेना के कई बड़े अधिकारियों ने इस्तीफा दे दिया सेना के ये सभी अधिकारी इमरान खान के करीबी थे लेकिन इसके बाद अफगानिस्तान के तालिबान और टीटीपी ने पाकिस्तान को चुनोती दे कर असिम मुनीर की मुश्किले और बढ़ा दी हैं असिम मुनीर के लिए सबसे बड़ी चुनोती अब अपनी इज़त बचाना है इसी के चलते असिम मुनीर पीयो के पहुँच गए और वहां से भारत को धमकी दी ये कहना गलत नहीं होगा कि अपने देश के गीड़ों से बचने के लिए असिम मुनीर ने शेर से पंगा ले लिया है दरसल TTP ने जब से पाकिस्तान में हमलों की धमकी दी है तब ही से असिम मुनीर भागे भागे फिर रहे हैं भागते भागते असिम मुनीर पीयो के पहुँच गए और उन्होंने वहां से भारत को धमकी दी और कहा कि वो हर तरहे की लड़ाई के लिए तयार है असीम मुनीर के पास अपनी नौकरी बचाने का एक ये ही रास्ता था सबका ध्यान भटकाने के लिए असीम मुनीर ने उसी मुद्दे का जिक्र किया जिस पर लगातार भारत बयान दे रहा है असीम मुनीर ने पियोके से भारत को धमकी रक्षामंत्री राजनाथ सिंग और भारतीय सेना के नौर्धन आर्मी कमांडर लेटिनन जनरल उपेंद्र दुवेदी के हालिया बयानों के जवाब में दी है आपको याद होगा कि राजनाथ सिंग ने अक्टूबर में कहा था कि गिलगिट बालतिस्तान भारत का हिस्सा है और भारत का विकास तब तक पूरा नहीं हो सकता जब तक यहां का विकास ना हो भारत वैसे ही पियोके पर हमला करने की तयारी में बैठा है और अब तो खुद आर्मी चीफ पियोके में पहुँचकर भारत को हमला करने के लिए उकसा रहे हैं असीम मुनीर ने पियोके जाकर भारत को धमकी नहीं दी है बलकि भारत को पियोके पर हमला करने का एक सुनहरा मौका दे दिया है रक्षा विशेशग्यों के मताबिक असीम मुनीर अपने ये ज्यादा मुश्किले पैदा करने की तैयारी कर चुके हैं। सारवजनिक तौर पर उन्होंने पहली बार P.O.K. से भारत विरोधी बयान दिया है। ऐसे में ये सोचना गलत होगा कि वो कभी भारत को अपना दोस्त समझेंगे और या फिर भारत के प्रती नरम रुख अपनाएंगे। असी मुनीर वो शक्स हैं जिनके ISI चीफ रहते हुए भारत ने फरवरी 2019 में पुलवामा आतंकी हमले को जेला था। भारत इस बात को अच्छी तरह से जानता है कि असी मुनीर इंटेलिजेंस के महरत ही हैं और जम्मू कश्मीर के चप्पे चप्पे से वाकिफ हैं। भारत ये भी जानता है कि असी मुनीर किसी खतरनाक प्लैन की तैयारी में भी हो सकते हैं। पीओके में असी मुनीर का पहुचना किसी खत्रे की आहट हो सकती है लेकिन इस बार भी भारत के जबान राइफल की ट्रिगर पर अपनी उंगली लगाए बैठे हैं